सही नहीं हुआ मेरे गाउं का मैटर है मैं यह चाहता जिसे इंकाउंटर ना होके उसका भी पैरोर में गोली ओली लग गई होती उसको जेलोल भेदेते यह सही था इंकाउंटर करना है माबाप का एक लवता पूतर था क्या कभी इस चेतr में आस-पास कभी उसने चोरी की डंकैती की किसी को मारे लूट पार्ट का मामला आप लोग के संग्यान में आया हमारे यहां पूरे घ्राम सभाद रहों के आपको बात बता दें किसी विक्ति और यह आदध हो या ठाकुर हो यह सब्सक्राइब नहीं था मेरे बक्साथ बदलापूर लोकल के जो तीन थाने यहां कोई मुकदमा नहीं था वो तो मरने के बाद पता लगा उसके पास तीन-चार मुकदमे दर्जें उसको गंगेश्टर बना दिया गया था सताधारी बीजेपी में थे विपिन सिंग को ले जाके सिलिंडर करा दिये कहा यहां पर कोई अडोस परोस में ऐसा कोई नहीं था जो हजार पांस रुपए खर्चा करके उस लड़के को ले जाके पेस कर देता हूँ अपनी बात रख पाता मैं गुना किया हूँ किया हूँ साथियों नमस्कार इस वक्त हम मौझूद हैं मंगेश यादो के गाउं में गाउं के बाहर एक छोटी सी पांटपरी की दुकान थी इसी पे बैठे थे आप लोगों ने तो खबर देखी होगी जो हुआ है सुल्तानपुर में बीते 28 तारिक को वहां पर एक राबरी होती है एक जोलरी के दुकान से बताया जा रहा है कि दो से धाई करोन रुपए का माल वहां से चोरी किया जाता है और उसी के आरोपी मंगेश यादो को पुलिस इंकाउंटर में धेर कर देती है लेकिन हमने उनके घर पर बात किया तो उनके परिवार वाले बता रहे हैं कि पुलि हमने उसको भाग रहा था इंकाउंटर में मा रहा था वहां पे एक बाइक दिखाई गई है बैक दिखाई गई है लकिन जो बयान घर वालों का है और पुलिस वालों का जो बयान है उसमें बिल्कुल मैच नहीं खा रहा था अगर उसका इंकाउंटर किया गया वो यहां से भाग रहा था तो फिर उसके हाथ में हतियार कहां से आया अगर पुलिस उसको यहां से उठा के ले गई तो उसके हाथ में हतियार कहां से आया बाई कहां से आयी तमाम सवाल हैं उनके गाउं के ही हैं भाई-शाव हमारे इनसे हम बात करेंगे क्या मंगेस इससे पहले भी जो उसके उपर आरोप लगे हैं ऐसी घटनाओं को कभी अंजाम दिया था जो एक घटना होई है आप यहीं के हैं तो काफी वाकिब होगे मंगेस यादो से अभी जब सामने आया ऐसी घटना उसको मार दिया गया तो बताया जारा आठ-ठाठ मुकद में उसके उपर चल रहे ह 20-22 साल उमर सायद रही होगी तो अगर यह उसने रॉबरी की तो बागी कई लोग थे उसमें पुलिसवालों का कहना है कि उसको इनकाउंटर मारा गया जवावी कारवाई में यानि यह पुलिस को मारने की कोशिस किया उसके उपर फारिंग कि तो उधर से भी जवावी फिर यह हास्पीटर में पुलिस वाले इसको ले जाते हैं फिर वहां ये दम तोड़ देता है लेकिन घर वालों का वहीं पर कहना है कि वो पुलिस यहां से उठा के ले गई थी घर वाले कुछ हलक बयान दे रहे हैं हैं पहले तो मेरा नाम जान लिए मैं आसी सिंग मंगेश यादो दस साल जुनियर था कभी काल मैं उसको देखा हूंगा यहां पर नहीं देखा था जी ट्रक चलाते हैं सायद कुछ ना कुछ उसका रहा होगा वहां पर तभी हां गलत यह हुआ जो राष्टी अध्यर्च माननी अखलेश यादो जी कह रहे हैं कि जात देखके मारा गया तिन उसके पहले दो ठाकुर एक ब्रामण का भी पैर में गोली मारी गई है ऐसा नहीं है कारवाई नहीं हो रहे कोई जात विशेज के उपर कोई नहीं लेकिन यह पूरे कोम को बंदाम कर रहे हैं यह ठाकुर जात पे अखलीस यादो जी ब्लेम कर रहा है जबकि हम लोग भी वहां गए हमारे गाउं का लका था हां गलत यह हुआ उसका इंकाउंटर जाहिर सी बात है अगर पुलिस पर कोई गोली चलाएगा तो फूल माला लेकर दवड़े के नहीं अब यह घर वाले बता रहे है सनीवार को दवीश पड़ी रवीवार को दवीश पड़ी जेकर घर बार-बार पुलीस आ रही है किसे हमारे घर कोई पुलीस आए मरे पर परिवार वालों को कहना है परिवार वाले कुछ और बता रहा है प्रसासन कुछ और बता रही है पुलिस आई थी आप गाहों के तो पता होगा पुलिस से हाट घर रोज रात को कैसे जाएगा अपने रहेगा आप बताइए मेरे ओपर कोई मुकदमा नहीं है मेरे घर अभी एक सिपाई चला जाए दो सिपाई चला जाएगा हालत खराब हो जाएगी मैं क्या मेरे घर वाले भी घर छोड़ के हड़ जाएंगे तो आपको क्या लगता है पुलिस वाले उसक मेरं जाए जाएगा न जाएंगा है अंवागी आपको क्यों दो आomyीं कुरों मेरा यहां सूंत करेंगे मेरा जहां नहीं था उसका परताब गड़ में था और सुन्तानपूरी में मुकदमे थे उसके उपर जो भी थे आप भी जानते हैं कि इस तरीके से जो अपराधी होते हैं जो करोनों रुपए की रॉबरी करेगा गैंगेश्टर होगा उसके घर की इस्थिति क्या होगी और इनके घर की सरदार हूं यहां भर वह माने रखता है करा देते अब बताई आज ताता लगा हुआ है सब लोग जा रहे हैं और यहां से लेके परदेश लेबल का मुद्धा बन गया अब राधी कोई जात नहीं होती है मैं यह कह रहा हूं अगर सता धारी BJP में थे विपिन सिंग को ले जाके सिलिंडर करा दिये कर दिये कोई कोई नहीं था जो हजार पांस रुपए खर्चा करके उस लड़के को ले जा के पेस कर देता अपनी बात रख पाता मैं गुना किया हूं कि इतना बड़ा अपराधी था कभी गाउं में आया आप लोगों ने गाड़ी गोड़ा उसको देखा गाड़ी से आता हो या किसी प्र यही है कि पुलिस वाले कह रहे है कि उसको मुटभेड में मारा गया और घर वाले कह रहे हैं गाउं वाले भी हम लोग पूछे तो उनके घर की आस पास के बोल रहें रात में पुलिस आई थी यहीं से उठा के ले गई पकड़ी कहा से पकड़ी उसको उसका कुलू मिला उसका मोईल या कोई लिंक भाई पुलिस प्रसासन जिसको चाहे उसको पकड़ लेगी ऐसा थोड़ी है जैसे मैं कोई अपरात कर दूँ और मोईल अपना घर छ दाखनों सवाल मेरे गहर बेगा दीन दिन से धान ना रहा ही तो दिन नहीं हं listen दाल रहे हैं तुछ है बू Un porta रहे हैं कि हमें धंकाया गया घमाट दो तुम लोगों ने कुछ बोला तो इसको मार देंगे घर वाले आज कैसे बोल रहा है आप बताईए अलोसी पढोसी आज क्यूं बोल रहा है उसके पहले दो दिन मैं बता रहा हूं ना उसको ले जाके कुछ करना ही नहीं था उसको दो चाल लोग लेते लेक जाके वहां यह मूँ छोड़ने के लिए तैयार नहीं था अभी तो दुनिया में नहीं है क्या कभी इस छेत्र में आसपास कभी उसने चोरी की डखैती की या किसी को मारा है लूट पार्ट का कभी मामला आप लोग के संग्यान में आया हमारे यहां पूरे ग्राम सभाग रहों की आपक मुकदमे दृज थे यहीं हम ठाकूर हैं यहां जैतनी दुकान के आप हम लोग बाइठे हैं सब कहा आपस में रहते हैं वरह चारे की तरह मंगेश यादो के मनने के बाल हम लोग पता चला यह उसके उपर 90 इसके उपर 22 में लग गया था तो उनको उसमें तो उनको उसलेंडर कर दिये थे बाकी साथ कि गोली मार गए जी दो ठाकुरों लेकिन इनको जान से मार दिया गांगा यह सही किया गया जाए जैसे आप मौहां हम मौके पे थे नहीं अगर यस्टीएफ बता रही हमारे उपर गोली चला है अपने बचाव मे रहा था पैर में गोली मार के अब वही बात खल गई है अकले जी को बस यह यादो निकल गए उठाकुरों प्रामर्त थे बस यही बात थे और कोई बात नहीं जान तो गई है इनकी नहीं अभी आपको बता देश में तीन यादव और हैं यहारा लोग को नाम आया इसमें त करा दीजिए कहलो है अभी पूरा माल बरामद का बैपन को इस पारादी का था इसकी आप भी देखे हो यह व ली कैस्षा दूबे उसकी आप देख रहें थे भी आप सारे अपरादी है जिनके सरपच्छत नहीं है जिनका बिल कराने के लिए कोई जान नहीं रहा जोन पूर्जियल में ऐसा है उनके घरवाले सब निर्थक हैं भाई एक पान के टफ़री चलाने वाला अगर अपना च्छत बना सकता है तो जाहिड से बात है उसके पिदाज भी ट्रक चलाते थे व बाइब कुछ रहा होगा उनका परिवारिक रीजन जो नहीं बनावा पाया बाकि हमारे हाँ के यादो सब सच्छम है उनके अड़ोसी आप जाएंगे देखेंगे सब इस मामले को आप किस तरीके से आप देखते हैं जो हुआ एंग इस बात बहुति है खबरे जानकारिया इसलिए जुटा रहे हैं कि आए दिन पुलिस के ऊपर भी आरप लगते हैं तो इससे लोगों से जानने में थोड़ी से सुविधा होती है, लोग जानते भी हैं कि जो देश में हमारे चल रहा है, जो पुलिस कर रही है, कहीं कहीं इनके उपर भी जो आरोप लगते हैं, और देखें, आरोप पुलिस लगा रही है कि इसको हमने इंकाउंडर मारा और घर जरूर दीजिएगा कि मंगेश यादो के साथ जो एस्टीफ वालों ने पुलिस परसासन ने किया सही किया या गलत किया पीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद